हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा, जो कि एक लेटेस्ट वीडियो से रिलेटेड, जो कि अभी अभी मैंने यहाँ पे अपलोड किया। आप देख सकते हो जस्ट अठारह मिनट हुए, अठारह बीस, आधा घंटा हुआ है। सो ज़रूर इस वीडियो को यहाँ पे देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। एंड उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं आज के दिन लगभग तीन से चार वीडियो ऑलरेडी यहाँ पे आ चुके हैं। सो कल साढ़े दस बजे इस चैनल के ऊपर भी आ जाना, जहाँ पे इंपॉर्टेंट आप लोगों को एक वीडियो देखने को मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट यहाँ पे कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड जैसे कि आप लोगों ने टाइटल में पढ़ा होगा, यस दोस्तों, हम लोग यहाँ पे ELECTRIC VEHICLE से रिलेटेड अभी बहुत ही ज़्यादा चर्चा यहाँ पे चल रही है। बीच में हम लोगों ने ELECTRIC VEHICLE से रिलेटेड जो चार्जिंग स्लॉट्स भी रहते हैं या फिर चार्जिंग स्टेशन आप ऐसा भी बोल सकते हो, जो कि 69,000 पेट्रोल पंप के ऊपर एटलीस्ट एक चार्जिंग स्टेशन रहेगा, इससे रिलेटेड भी नितिन गडकरी जी ने यहाँ पे बातें बोली थी। सो दोस्तों, ELECTRIC VEHICLE की चीज़ें यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा जोर पकड़ रही है। सो दोस्तों, हम लोग यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की बातें यहाँ पे कर रहे हैं, बट डेफिनेटली यहाँ पे जो TATA group की कंपनी है, मतलब ऑब्वियसली tata motors, तो यहाँ पे उन्होंने इलेक्ट्रिक बसेस बना भी ली एंड उसी से रिलेटेड जो उनको ऑर्डर भी मिला था वो भी उन्होंने यहाँ पे एग्जीक्यूट करके यहाँ पे सबसे पहले लगभग दो डजन, मतलब दो डजन मतलब एटलीस्ट 24 बसेस यहाँ पे उन्होंने ऑर्डर डिलीवर भी कर दिया। सो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, हम लोग यहाँ पे ELECTRIC VEHICLE की बातें कर रहे हैं, बट TATA ने यहाँ पे इससे रिलेटेड डिलीवरी भी यहाँ पे दे दी है। और यही ब्रेकिंग न्यूज़ आज के दिन भी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिली, जो कि आप लोग पढ़ सकते हैं। Tata Motors on Friday delivered 26 AC electric buses to Brihanmumbai electric supply and transport, जिसको हम लोग बेस्ट के नाम से भी जानते हैं, बी एस टी भी बोलते हैं, कुछ लोग बेस्ट भी बोलते हैं, whatever, as a part of an order for 340 e buses under the central government FAME scheme. So दोस्तों, हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कि 340 बसेस का ऑर्डर है एंड उसमें से मात्र 26 बसेस अभी तक डिलीवर हो चुकी है। सो दोस्तों, हम लोग कह सकते हैं कि TATA group कितने फास्ट यहाँ पे चल रहा है। ऐसी कोई बात नहीं कि उनके कॉम्पिटिटर कोई पीछे, उनको भी अच्छे खासे ऑर्डर मिल चुके हैं, बट TATA group अगर आप लोग देखोगे तो उन्होंने डिलीवरी भी यहाँ पे दे दी है। सो इतना गजब का कारोबार हम लोग को यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहा है। कुछ हम लोग और भी इंपॉर्टेंट बातें जानने की कोशिश करेंगे, जैसे कि 25 सीटर वाली जो ये इलेक्ट्रिक बस हम लोग बोल सकते हैं जिसमें एसी भी है, और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग को फ्यूचर यहाँ पे, अ, फीचर्स होती हुई यहाँ पे देखने को मिल रही है, जो कि tata motors ने यहाँ पे सारी बातें बोल दी है। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को बताया लगभग साढ़े तीन सौ अप्रॉक्सीमेटली बसेस का यहाँ पे ऑर्डर है एंड उसमें से फर्स्ट बैच बसेस का यहाँ पे हम लोगों को कमेंसमेंट मतलब उसकी डिलीवरी यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिल रही है। ये बेस्ट ने यहाँ पे बोल दिया है।
सो दोस्तों हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि जो TATA group ने यहाँ पे जो ई बसेस यहाँ पे प्रोवाइड किए वो हाईली इक्विप्ड है, एडवांस टेक्नोलॉजी फीचर यहाँ पे दे चुके हैं, जो कि हम लोग कह सकते हैं लाइफ मैकेनिज्म है that extend an automated ramp for easy ingress and egress specially abled पर पैसेंजर्स। एंड उसी, उसी के साथ साथ उन्होंने अलग-अलग भी चीज़ें दी, जैसे कि वाईफाई हॉटस्पॉट, उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें चार्जिंग पोर्ट्स भी है जो कि यूटिलिटीज़ में प्रोवाइड की है, रूमी इंटीरियर्स है, बहुत सारी सीट्स जो हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है, मतलब हर कोई कंफर्ट यहाँ पे देने की कोशिश यहाँ पे कर दी है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं दोस्तों TATA MOTORS की अगर हम लोग बात करें तो ELECTRIC VEHICLE को लेके उन्होंने बहुत ही बड़ा कदम यहाँ पे उठाया है एंड उसकी शुरुआत भी हम लोग को यहाँ पे होते हुए देखने को मिल चुकी है। सो डेफिनेटली दोस्तों ये जो कॉन्ट्रैक्ट है TATA MOTORS का वो सिर्फ महाराष्ट्र स्टेट तक सीमित नहीं है, उसी के साथ साथ TATA MOTORS को इसी टाइप का जो कॉन्ट्रैक्ट है हिमाचल प्रदेश से भी आ चुका है, चंडीगढ़ से भी आ चुका है, आस-, आसाम से भी यहाँ पे आ चुका है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे भी हम लोगों को इलेक्ट्रिक बसेस से रिलेटेड जो कॉन्ट्रैक्ट रहेगा वो यहाँ पे मिलते हुए TATA MOTORS को देखने को मिल सकता है एंड उसकी डिलीवरीज भी जल्द से जल्द यहाँ पे उनको भी यहाँ पे मिल सकती है। उसी के साथ साथ दोस्तों हम लोगों को कल के दिन मतलब थर्सडे के दिन और एक डेटा देखने को मिला था कि जहाँ पे TATA के सेल्स के नंबर भी हम लोगों को कुछ दिनों पहले देखने को मिले, वहाँ पे TATA की निक्सॉन जो EV हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलते हैं, ELECTRIC VEHICLE जो है बहुत ही ह्यूज डिमांड वहाँ पे चल रही है एंड लगभग 2000 सेल्स से भी ज़्यादा यहाँ पे सेल्स हो चुके हैं, लगभग 2200 यूनिट्स उन्होंने यहाँ पे बेचे हैं। सो बहुत ही गजब की न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है एंड अभी के LATEST NEWS आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, द हिंदू आर्टिकल में भी आप पढ़ सकते हो, TATA motor supply 26 electric buses to the best. So बहुत ही गजब की ये सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे पढ़ने के लिए फिलहाल यहाँ पे मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे कुछ और चीज़ें इंपॉर्टेंट वाली देखें तो वो भी हम लोग यहाँ पे देखना चाहेंगे, जैसे कि TATA MOTORS के जो रिसेंटली जो नवंबर मंथ के सेल्स थे, अभी दिसंबर चल रहा है, वो भी हम लोग को लगभग 21% से रिकॉर्ड आप देख सकते हैं सेल्स रिकॉर्ड और 21% ग्रोथ। सो इतना ज़बरदस्त हम लोगों को चीज़ें यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ और कुछ अगर हम लोग एडवांटेज पोजीशन की यहाँ पे बात करें TATA MOTORS की, उससे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि फोर्थ दिसंबर पे इसका परफॉर्मेंस कैसे रहा, तो 15% की डिलीवरीज फिलहाल नॉर्मली देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग देखेंगे तो सबसे खास बात अगर कोई चीज़ है जो कि है एन चंद्रशेखर जी ने जो चीज़ें बताई है कि TATA MOTORS के ऊपर सबसे बड़ा कोई दाग है, काला धब्बा है, तो वो है कर्जे से रिलेटेड, बहुत भारी कर्जा है। सो उसको भी हम लोग नियर जीरो डेट फ्री मतलब कर देंगे, वो भी 3 साल में, ये भी चीज़ उन्होंने बोल दी है। एंड शायद से इसी चीज़ के चलते यहाँ पे राकेश झुनझुनवाला जी ने भी TATA MOTORS में लगभग 4 करोड़ शेयर्स उठाए, रुपीस 4 करोड़ नहीं दोस्तों, 4 करोड़ शेयर्स उठाए इंटू अगर आप लोग प्राइस करोगे 100 रुपया भी पकड़ लेते हो तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि लगभग 400 करोड़ के आसपास उनका इन्वेस्टमेंट है। 400 करोड़ तो मिनिमम है, आप पकड़ सकते हैं साढ़े चार सौ से पाँच सौ करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट उन्होंने TATA मोटर्स में यहाँ पे किया हुआ है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि TATA मोटर्स अभी ज़बरदस्त ग्रूम होते हुए हम लोग को देखने को मिल रहा है। एंड ये उनके इलेक्ट्रिक बसेस जो कि आप लोग इमेजेस यहाँ पे देख सकते हो। एंड उसी का उद्घाटन आज के दिन हम लोगों को यहाँ पे बेस्ट की ओर से मतलब 26 एसी बसेस यहाँ पे ELECTRIC VEHICLE वाले यहाँ पे मुंबई को यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिल चुकी है। सो ज़रूर हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों फ्यूचर में टाटा मोटर ये शेयर हम लोग को ज़रूर बड़ा होता हुआ देखने को मिल सकता है। यहाँ पे बीच में आप सभी लोगों को पता है हंड्रेड रुपीज़ के नीचे हम लोग को ये शेयर देखने को मिला था। मतलब इतनी गोल्डन अपॉर्चुनिटी मुझे आज भी याद है, TATA Motors एंड मदरसन सुमी ये दोनों शेयर हम लोग को ज़बरदस्त नीचे लेवल पे हंड्रेड सौ रुपये के नीचे देखने को मिले थे, सत्तर रुपये के आसपास। मतलब इतनी ज़बरदस्त यहाँ पे हम कह सकते हैं कि मतलब बाजार इतना बेकार टूटा था कि ये स्टॉक हम लोग को सत्तर अस्सी रुपये पे देखने को मिल रहे थे। सो ऐसे मौके बहुत ही रेयरली हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलते रहते हैं। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि टाटा मोटर जिस रफ्तार से यहाँ पे चल रहा है, जो टर्न अराउंड हम हम लोग को होते हुए देखने को मिल रहा है, हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि जिस वे से टाटा मोटर पहले यहाँ पे हाईएस्ट लेवल पे गया था जो कि लगभग था छः सौ रुपये के आसपास, उसी लेवल पे अगर टाटा मोटर इसी टाइप का परफॉर्मेंस देगा तो शायद से हम लोग को आने वाले एक से दो साल में टाटा मोटर ज़रूर फोर हंड्रेड रुपीज़ तक भी जाते हुए देखने को भी मिल सकता है। बट वापस कहना चाहूँगा दोस्तों, इस चीज़ को मोटिवेशन की तौर से नहीं लेना है, आप लोगों ने चेक करना है, सारे पैरामीटर्स देखना है, आपकी स्टडी खुद क्या बोलती है कि क्या ऑटो सेक्टर का डिमांड ऐसे ही बढ़ता रहेगा। बसेस तक तो ठीक है क्योंकि सरकार खुद यहाँ पे ELECTRIC VEHICLE को जोर दे रही है, बट क्या बाकी अगर हम लोग व्हीकल्स की बात यहाँ पे करें पैसेंजर व्हीकल की, तो क्या वो यहाँ पे ELECTRIC VEHICLE क्या हिट होंगे इंडिया में? तो उसी से रिलेटेड आप लोगों ने थिंकिंग करनी है एंड उसके बाद अकॉर्डिंगली आप लोगों ने डिसीजन लेना है कि आपको टाटा मोटर्स का फ्यूचर यहाँ पे कैसा लगता है। बट फिलहाल हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि ये जो न्यूज़ है टाटा मोटर्स से रिलेटेड वो बहुत ही गजब की न्यूज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली। एंड इसका जो इंपैक्ट है दोस्तों लॉन्ग टर्म में होगा, ये कोई शॉर्ट टर्म वाली बातें नहीं है। अभी तो सिर्फ जैसे कि आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि टोटल कॉन्ट्रैक्ट है लगभग 350 बस अप्रॉक्सीमेटली पकड़ लेते हैं राउंडेड ऑफ, एंड उसमें से सिर्फ 26 बसेस यहाँ पे मिल चुकी है। सो डेफिनेटली जब पूरा ये कॉन्ट्रैक्ट हम लोगों को एग्जीक्यूट होते हुए देखने को मिलेगा 50, 60, 70, 80, 100, 200 एज पर द शेड्यूल, तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि टाटा मोटर्स फ्यूचर में तब तक हम लोग को दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये के करीब जाते हुए देखने को भी मिल सकता है। सो कंपनी खराब नहीं है दोस्तों, वापस कहना चाहूँगा इंटायर ऑटो सेक्टर यहाँ पे डाउन देखने को मिला था, तो इसी के चलते हम लोगों को सारे ऑटो सेक्टर में गिरावट देखने को मिली थी। सो टाटा मोटर को भी आप लोगों ने जरूर यहाँ पे रडार पे रखना है, जहाँ पे हम लोग को बहुत ही ज़बरदस्त पॉजिटिव न्यूज़ भी देखने को मिल रही है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।